नमस्कार, मैं हूं फरीन अंसारी और आप देख रहे हैं mobile news 24। केंद्र सरकार द्वारा लाए गए तीन कृषि कानूनों के विरोध में singhu border पर किसानों के प्रदर्शन को आज सैंतीसवां दिन हो गया। किसान लगातार इस नए कानून को रद्द करने की मांग कर रहे हैं, तो वहीं अब आंदोलन की अगुवाई कर रहे किसान नेताओं ने एक बड़ा ऐलान कर दिया है। नेताओं ने singhu border पर हुई बैठक में ये फैसला लिया है कि अगर 4 जनवरी को सरकार के साथ होने वाली वार्ता का कोई हल नहीं निकलता है तो फिर 6 जनवरी को आंदोलन को और तेज करते हुए tractor rally निकाली जाएगी। दरअसल singhu border पर 80 किसान संगठनों ने शुक्रवार को बैठक बुलाई। इस दौरान किसानों ने 4 जनवरी को सरकार के साथ होने वाली बैठक में जिन मुद्दों पर बात होनी है उन्हें तय किया। इससे पहले सरकार के साथ सातवें दौर की बैठक में दो मुद्दों पर सहमति बनने के बाद भी किसानों ने ये कहा था कि उनका ये आंदोलन कानून वापसी के लिए है और ये लगातार जारी रहेगा। इसके लिए वो साल भर की तैयारी के साथ आए हैं। तो वहीं किसान नेता rakesh tikait का कहना है कि अगर सरकार कानून के मुद्दों को लेकर दो कदम पीछे हटती है तो किसान भी ढाई कदम हटने को तैयार हैं, लेकिन अगर सरकार जिद पर अड़ी रहेगी तो उनका आंदोलन भी जारी रहेगा और 26 जनवरी को तिरंगा लगाकर tractor rally निकालेंगे और तब देखेंगे किस तरह से सरकार वाटर कैनन और पुलिस बल के सहारे किसानों को डराती है। आपको बता दें कि इस आंदोलन को अब एक महीने से ज्यादा हो गया है और किसान और सरकार दोनों ही लगातार अपनी जिद पर अड़े हुए हैं। इसके चलते चिल्ला और गाजीपुर बॉर्डर को बंद कर दिया गया है। इन रास्तों से दिल्ली से नोएडा और गाजियाबाद के लोगों का आना जाना है। हाईवे बंद होने की वजह से लोगों को डीएनडी रूट लेना पड़ रहा है। किसान और सरकार के बीच जब तक कोई समझौता नहीं होता तब तक आम जनता को कई परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। अब अगली बैठक में क्या होता है और मुद्दे का क्या हल निकलता है, ये जानने के लिए आप अभी mobile news 24 को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब बटन के साथ लगे नोटिफिकेशन बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को भी प्रेस कर दें। साथ ही वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें, ताकि आप और आपके जानने वाले रह सकें हर खबर से अपडेट।